क्या आपको कोलेज की डिगरी के बाद जोब मिलती है? आपका जोब होगा नहीं, लेकिन कभी आपने ये सोचने की कोशिस की है कि डिगरी करने के बाद भी जोब क्यों नहीं मिलती? क्या आपको पता है कि भारत में 14% educated people unemployed है? ट्विटर, इंस्टाग्राम, फेस्बूक पर हर रोज बेरोज गारी की नए-ने बाती होती रहती है भारत में आज लाखो करोडो युवा सरकारी नोकरी की प्रिबेरेशन कर रहे हैं लेकिन उनमें से कितनों को जोब मिलती है? लाखो लोग आज इंडिया में post graduation and graduation के बाद भी उनकी फिल्में जोब नहीं पा रहे है हाई, मैं हूँ आकाश और मैं हूँ जिलनाकराणी, तो अगली कुछ मीनिट के अंदर हम इसके solution और इसके reason के बारे में कुछ बात करेंगे अगर ये वीडियो आपको कुछ हद तक motivate करता है, तो जितने भी students है या फिर जो जोब सर्च कर रहे हैं, उन तक आप ये वीडियो को share करेंजी तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं reason की तो first reason is India's population जैसे कि हम लोग जानता है कि 0.97% growth rate के साथ आज इंडिया 1.39 billion की आज population है अगर हम चैना की population 1.41 billion की बात करें तो हम लोग only 450 million ही पीछ है तो जैसे कि मैंने population की बात की तो population के हिसाब से इंडिया में job opportunity होनी चाहिए लेकिन गलती कहा करते हैं आज हम सभी की mentality है कि ज्यादा degree करने से या फिर degree ही job का रास्ता है हमारी पूरी की पूरी generation आज doctor या engineer बनने में तूली है जबकि हमारे parents भी schooling और education पे इतना force कर रहे हैं कि उनके साथ parallelly चल रही हम creative job के बारे में या फिर creative field के बारे में aware या updated है ही नहीं आपको शायद ये जानकर हैरानी हो कि आज इंडिया में 80% engineer बेरोजगार है और साथी साथ आपको ये जानकर भी हैरानी होगी कि 47% graduated people आज कोई भी industrial job के लिए valid नहीं है तो साथी साथ आज higher education के साथ आज unemployment यानि की बेरोजगारी का प्रमाण दिरे दिरे बढ़ता ही जा रहा है इसका सबसे बड़ा एक reason है हमारी आज की education system हमारी college या फिर university हमें जो market में trending में या फिर जो अभी latest technology है उसके बारे में कभी सिखाती ही नहीं है जिसके कारण कोई भी विद्यार्थी ये student 12 साल school में और 5 साल college में बिताने के बावजूद भी अपने अंदर छिपी हुई skill को या creativity को नहीं दूण पाता है और हम इन सभी को avoid करें तो हमें ये नहीं पता कि हम कितने prepare है हम कितने creative है हमारी creativity कहा है और हमें क्या काम करना है तो हम लोग only for गधो की race में भागने का काम ही करते हैं हम हमेशा ही 90% अपकी 5-6 लगा के बेढ़ते हैं और उसके लिए दिन रात hard work भी करते हैं इन दोरान हम कभी भी newspaper या current affairs के बारे में जानते ही नहीं है उसके बारे में पढ़ते ही नहीं है उसके बारे में हम aware ही नहीं होते हैं और इसी कारण हमारा financial knowledge भी बहुत ही कम रह जात हैं फिर भी आपको financial knowledge की तंगी की वज़े से पेशो की कमी उम्रभर सताएगी graduation के बाद हमारी mentality यह हो जाती है कि post graduation complete करने के बाद हमें job मिल जाएगी उसके बाद हमारी mentality हो जाती है कि चलो PhD करते है उसके बाद हमें job मिल जाएगी तो दिरे दिरे हमारी mentality change होती जाती है जब तक हमें नौकरी नहीं मिलती तब तक जाने अन जाने में हम कहीं ना कहीं हमार या कोई solution है जी हाँ दोस्तो हम लोग हमारे 22 से 24 साल हम education में invest करते हैं और साती साथ हर रोज के 5 गंटे हम लोग class में वहतित करते हैं और बाकी का जो time होता है बाकी का time में हम लोग हमारे time waste कर देते हैं और बाद में 24 साल के बाद पता चलता है कि हमने कुछ किया ही नहीं इसका solution क्या है जब भी आप school में हो या फिर college डिग्री के कोई भी courses कर रहे हो तब आपके पास जितना भी free time बचता है वो time किसी भी activities में आप invest करिए या फिर कोई भी creative field जो अभी market में trending में है जिसका future bright है वो courses शिखना शरू कीजिए अगर education और graduation basic requirement है तो आप सोचिए कि हर एक graduated people को आज job मिलनी चाहिए लेकिन job नहीं मिलती उसके पीछन एक reason हमारा खुद का ही होता है कि हमने college के time में और schooling time के अंदर कभी practical knowledge लिया ही नहीं solution क्या है मानो कि अगर आप engineering कर रहे हो तो सिर्फ किताबी रिटे मत मारो उसके साथ साथ कुछ practical knowledge के लिए कहीं पे भी internship में जाओ कहीं पे भी जहाँ पे site में work चल रहा है कोई company में work चल रहा है as an intern आप काम करो वहाँ से क्या होगा कि आपको practical knowledge मिलेगा और आपके context भी होगा तब तक आपके लिए एक job opportunity wait कर रही होगी और आपको नौकरी के लिए हाथ नहीं फेलाने पड़ेंगे अभी जमाना कुछ ने कुछ हटके करने दिखाने वालों लोगों का है अगर आपको एक ही field के अंदर job नहीं मिलती तो उसके पीचिका reason ये भी हो सकता है कि scope of the work दोस्तों बहुत ही अच्छे person ने बहुत ही अच्छे वाक कि कहा है कि if opportunity doesn't knock, build the door अगर इसको मैं आसान बाचा में समझाने का परेद में करू कि आपको job या फिर आपको opportunity नहीं मिल रही है तो आपको खुद का रास्ता बील करना होगा कि जो आपको लोगों से अलग कर पाए आप market में और worldwide चल रही field में भी try कर सकते हों जैसे कि उसके लिए आपको क्या क्या करना पड़ेगा सबसे पहले आपको उसके बारे में updated रहना पड़ेगा कि कौन सी field अभी market में trending में चल रही हैं किस field में बहुत ही अच्छा future बन सकता है किस field में बहुत ही ज्यादा पैसे है किस field आपके लिए अनुकुल है और उस field के लिए आपके से काबिल बन सके दोस्तों आपको ज्यान कर ये हैरानी भी होगी कि आजकल करोडों लोग ड्रेजिएशन के बाद मिलने वाली जोब से अलावा काफी creative जोब में भी काम कर करके लाखों करोडों रुपे बदा रहे है जैसे कि animation, VFX, web developing, software developing, app developing, google पे काम कर रहे हैं, online marketing का काम कर रहे हैं और अगर local market की हम बात करें तो jewelry design, jacquard design, embroidery design इसके इलावा अंगिनत ऐसी job है, अंगिनत ऐसी field है कि जिसके अंदर आप अपने creation, आप अपने creativity, आप अपने field, आप अपने experience के साब से आप बहुत ही बेतर इन काम कर सकते हो, ऐसा ज़रूर नहीं है कि foreign के काम करने के लिए आपको compulsory foreign ही जाना पड़े, आप यहाँ बेट आप Google पे type करके भी search कर सकते हैं कि भारत के सबसे 10 धनिक लोग कौन है, उन किसी के पास भी master degree या फिर PhD डिगरी नहीं है, हैं तो सिर्फ उनके पास कुछ नए ideas, उसके पास कुछ नया करने का होसला और कभी न हारने की ताकत इससे यह प्रजित होता है कि जितनी ही जल्दी आप यह बात को समझ पाते हो, उतनी ही जल्दी सफलत आपके नज़िक आती जाती है, दोस्तो एक बात आप खास याद रखियेगा कि डिगरी पे रोटी या नहीं से की जाती, अगर आप 9 to 5 के जोब के जोब के अंदर आप घर के बील और आप खर्चे ही निकाल सकते हो, अगर आपको कुद का एंपार क्रियेट करना है, तो आपको खुद मेनत करनी पड़ेगी, खुद ही आगे बढ़ना पड़ेगा, दिन रात आपको मेनत करनी पड़ेगी, आप लोगों ने अभी तक सोचने में बहुत ही टाइ और नई क्रियेटीव फिल्ड में आप अपना फ्यूचर बनाना चाहते हैं, तो उस सभी क्रियेटीव फिल्ड के बारे में हमने अल्रेडी वीडियो बना के अपनी यूट्यूब चैनल संजू डिजेनर फेक्टरी में रखे हुए हैं, आप चेक भी कर सकते हैं, अगर ज्य और अगर आप भी कुछ नई फिल्ड के साथ जूड़ना चाहते हैं, कुछ नया करना चाहते हैं, तो आए हमनारे साथ जूड़ जाइए, संजू डिजेनर फेक्टरी आपको छे महीने किसी भी कोर्स में ट्रेनिंग देकर, दो महीने इंटर्शिप के बाद 100% जोब से कुछ कम करने का भी प्रयास कर सकें, अगर यह वीडियो आपको पशंद आया हो, तो ज़रूर से लाइक कर दीजिएगा, और साथी साथ मैक्सिमो लोगों तक यह वीडियो पहुचाए, मतलब की शेर करिए, और हमारी चैनल संजू डिजेनर फेक्टरी को सब्सक्राइब 100% जॉब गरेंटी देते हैं, तो आज ही हमारी संस्था विजिट कीजिए, और अधिक जानकर एक लिए हमें संपर कीजिए, 9723994411